नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो I am sure आपने इस चीज के बारे में डेफिनेटली सुना होगा कि भारत का एक फॉरेन टेरिटरी के ऊपर भी military base है जो कि Mauritius में लोकेटेड है। लेकिन इसको लेकर अगर आप देखें बहुत ही कम आर्टिकल्स, बहुत ही कम इंफॉर्मेशन आपको इंटरनेट पे देखने को मिलती है, क्योंकि इसमें इनफैक्ट india और Mauritius दोनों ही कंट्रीज ने काफी मेहनत करी है इस पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन को छुपा के रखने की, इस पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन को क्लासिफाइड रखने के लिए। लेकिन अब दोस्तों क्या हुआ है कि इसकी कई सारी इमेजेस हैं जो कि रिवील हो चुकी हैं और वही इमेजेस हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। ये वाली इमेजेस को रिवील करने वाला जो इंस्टीट्यूट है that is the Lowy institute, और इस पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट ने कुछ यहां पर बेहतरीन इमेजेस को रिवील किया है। चलिए स्टार्ट करते हैं, जानेंगे कि एग्जैक्टली Mauritius में हमारा military base कहां पे लोकेटेड है, क्या इसके फायदे भारत को हो सकते हैं और ऑल्सो इससे india और Mauritius के जो बायलैटरल रिलेशंस हैं उसको क्या फायदा हो सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। लेक्चर की पीडीएफ को यदि आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। ऑल्सो यदि आप लोग मुझसे इंस्टाग्राम, ट्विटर और Unacademy के ऐप पे जुड़ना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए हैंडल पे जाकर जुड़ सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट शुरू करने के पहले कल आपको दोपहर को एक बजे मेरे साथ जुड़ना है इस पर्टिकुलर Special क्लास में, जिसमें कि हम लोग डिस्कस करने वाले हैं अमेंडमेंट्स और बेसिक स्ट्रक्चर के कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज जो कि आपकी UPSC की परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है। राइट। सो देखिए, सबसे पहले तो आपको बताना चाहूंगा Mauritius के बारे में कुछ महत्वपूर्ण चीजें। Mauritius बेसिकली एक आइलैंड नेशन है और कई सारे बच्चे आज भी इस चीज को लेकर कंफ्यूज हैं कि Mauritius एशिया में पड़ता है या फिर अफ्रीकन कॉन्टिनेंट का हिस्सा है। तो सबसे पहले तो इस चीज को ध्यान रखिए कि Mauritius जो है ये अफ्रीकन कॉन्टिनेंट का हिस्सा है, लेकिन इसकी जो लोकेशन है ये हिंद महासागर में लोकेटेड है और इसकी जो लोकेशन है ये अगर आप यहाँ पे देखेंगे ये अफ्रीका का साउथ ईस्टर्न कोस्ट है। इस अफ्रीकन के साउथ ईस्टर्न कोस्ट से लगभग 2000 किलोमीटर की दूरी पे लोकेटेड है। और अगर आप ध्यान से देखेंगे तो Mauritius असल में एक ग्रुप ऑफ आइलैंड्स है, यानी कि एक सिंगल आइलैंड नहीं है, कई सारे आइलैंड्स हैं, जिसमें से एक तो इनका मेन आइलैंड है जिसके अंदर Mauritius मेनली पूरा इनका जो पूरा देश बसा हुआ है, और इसके अलावा कई सारे और छोटे मोटे आइलैंड्स जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। लेकिन हमारे लिए इस वीडियो के पॉइंट ऑफ व्यू से जो रेलेवेंट आइलैंड है वो बेसिकली आपका ये वाला आइलैंड है, that is called as the Agalega islands. Again यहां पर आप देख सकते हैं ये Mauritius का मेन आइलैंड है, लेकिन आगालेगा आइलैंड्स थोड़ा सा इससे नॉर्थ में लोकेटेड है। तो ये जो आगालेगा आइलैंड्स हैं ये भी असल में Mauritius का ही हिस्सा है और इसी आगालेगा आइलैंड्स के ऊपर बेसिकली भारत ने बनाया हुआ है अपना military base. नाउ इसकी कहानी बड़ी पुरानी है। भारत ने असल में इसकी एक्सेस के लिए रिक्वेस्ट किया था 2015 में, तो वहां पे Mauritius ने एक्सेस के लिए हां कर दिया था और तब से लेके कंस्ट्रक्शन शुरू होनी हो चुकी थी। लेकिन 2018 की बात है, भारत को बहुत ज्यादा रेजिस्टेंस देखने को मिला था और इसमें भी भारत का जो पड़ोसी देश है चाइना ने यहां पर आके रेजिस्टेंस किया कि india को इसको एक्सेस नहीं देना चाहिए। चाइना ने कुछ अपने कल्चरल रीजंस बताते हुए ये कहा कि अगर india यहां पर आके इस प्रोजेक्ट को बनाता है तो it can be culturally very very dangerous for the people of Mauritius. लेकिन फिर भी उन सभी मुसीबतों को पार करते हुए आज फाइनली india ने इस बेस को काफी हद तक रेडी कर लिया है। ये जो आइलैंड जिसकी बात कर रहा हूं, नॉर्थ आगालेगा आइलैंड, जहां पर हमारा ये बेस बनने वाला है, इसकी अगर आप लेंथ और ब्रेड्थ देखेंगे बहुत ही छोटा सा आइलैंड है ये। केवल इसकी जो लेंथ है ये 12 किलोमीटर के आसपास की है और 1.5 किलोमीटर इसकी विड्थ है। और इसकी जो पॉपुलेशन है ये तो बहुत ही कम है, 300 के आसपास यहाँ पे लोग रहते हैं। और इसी आइलैंड के ऊपर हमने जो बेस तैयार किया है ये हमारा एयर और नेवल बेस एक तरीके से बनने वाला है। इससे फायदा क्या होगा? ऑब्वियसली भारत जो साउथ वेस्ट इंडियन ओशन में अच्छे रूप से निगरानी रख पाएगा, राइट। अगर आप ध्यान से देखेंगे इस बेस के नजदीक हमारा जो सबसे नियरेस्ट बेस पड़ जाता है that is the Andaman Nicobar Islands, जो कि हमें इस साइड पे निगरानी रखने की सहूलत देता है। लेकिन अब जो है ये वाला बेस हमें इस साइड पे निगरानी रखने की सहूलत भी दे देगा। Now the reason we are talking about this island right now, इस बेस के बारे में बातचीत इसलिए कर रहे हैं because recently Times of India का ये आर्टिकल सामने आया था जिसमें कि ये बताया गया images of India's military base in Mauritius have been revealed. In images को देख लेते हैं और ये वाली जो इमेजेस हैं ये असल में इमेजेस शेयर करी गई हैं लोई इंस्टीट्यूट के द्वारा। लोई इंस्टीट्यूट ने इमेजेस को बड़े ही बेहतरीन तरीके से दिखाया है। इन्होंने सबसे पहले दिखाई कि किस तरीके से 2014 की इमेजेस थी और किस तरीके से आज यानी कि 2021 की इमेजेस आपके सामने बनकर खड़ी हो गई हैं, जो कि क्लियरली डिफरेंस को दिखाता है पिछले 6-7 साल में क्या कंस्ट्रक्शन हुई है। चलिए उन इमेजेस को देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, आपके सामने है ये पहले वाली इमेज है अक्टूबर 2014 की, और इसके बाद अगर हम देखें ये गूगल अर्थ को कर्टसी जाती है पूरी पूरी इमेज के लिए। ये वाली इमेज है 2020 की। ये पहले वाली इमेज है जिसमें आपको क्लियरली नजर आ रहा है कि आपका जो मिलिट्री का बेस है वो किस तरीके से बनाया गया है। अगर आप देख पा रहे होंगे रनवे किस तरीके से यहाँ पर दिखाया गया है। ये तो है पहली इमेज जो कि क्लियरली दिखा रही है कि जी हाँ, भारत ने एक अच्छा खासा यहाँ पर रनवे तैयार कर लिया है। अब देख लेते हैं दूसरी इमेज। ये दूसरी इमेज भी काफी इंपॉर्टेंट है। यहां पर अगर आप ध्यान से देखेंगे 2014 की ये वाली इमेज है जहां पे आइलैंड पे कुछ भी लोकेटेड नहीं है, लेकिन 2020 की ये वाली इमेज आपके सामने है। यहां पर देख लीजिए, ये वाली चीजें आपको बड़ी क्लियरली दिख रही होंगी। कई सारी लॉजिस्टिक्स के हब्स यहाँ पे india के द्वारा तैयार करवा दिए गए हैं। ये जो पूरी की पूरी यहाँ पर जो भी हैबिटेशंस आपको देखने को मिल रही हैं ये असल में कुछ नहीं, ये भारत के ही द्वारा तैयार किया गया military base है। तो ये दो बड़ी इंपॉर्टेंट इमेजेस हैं जो कि फिलहाल सामने आई हैं और ये इमेजेस लोई इंस्टीट्यूट के द्वारा शेयर करी गई हैं। अब देखिए इस प्रोजेक्ट में केवल military base ही नहीं, इसमें कई सारी और चीजें भी बनाई गई हैं। भारत ने एक नया एयरपोर्ट बनाया है, उसके साथ ही में एक पोर्ट है और लॉजिस्टिक्स और कम्युनिकेशन फैसिलिटीज के लिए भी कई सारे प्रावधान यहाँ पे इंक्लूड करवाए गए हैं। इमेजेस से यहाँ पर ऐसा भी लग रहा है कि कई सारे बैरक्स बनाए गए हैं जहां पर कई सारे जो ट्रूप्स होंगे उनको तैनात किया जाएगा। एंड इनफैक्ट इतना ही नहीं, यहाँ पर परेड ग्राउंड्स का भी प्रोविजन दिया गया है जो कि रनवे के नॉर्थ एंड के आसपास देखने को मिल रही हैं। तो डेफिनेटली india का जो कंस्ट्रक्शन का प्रोसेस है, जो हमारा प्रोग्रेस है, वो काफी बेहतरीन चल रहा है, as you can clearly see from these images. इसके अलावा अगर आप देखें, भारत ने केवल Mauritius के साथ ही नहीं बल्कि एक और अफ्रीकन कंट्री है, एक और अफ्रीकन आइलैंड कंट्री है जो कि आजकल काफी सुर्खियों में भी चल रही है, सेशेल्स के नाम से, यहां पर भी military base बनाने का काफी प्रयास किया था। और ये वाला जो हमारा प्रपोजल था, हमारा जो प्रस्ताव था, वो असल में हमने 2011 में ही रख दिया था।
लेकिन ये बातचीत बढ़ते बढ़ाते 2015 में जाके अगर आपको ध्यान होगा, there is something called as the Assumption Islands. तो इन एजम्पशन आइलैंड्स में ये वाले पर्टिकुलर प्रस्ताव को सेशेल्स ने अप्रूव भी करवा दिया था, लेकिन उसके बाद सेशेल्स ने 2018 में इस पूरे के पूरे प्रस्ताव को खारिज कर दिया, ये कहते हुए कि हम यहाँ पर इस पर्टिकुलर आइलैंड के ऊपर भारत को नेवल बेस बनाने की अनुमति नहीं दे सकते हैं। ये हमारी दूसरी कोशिश थी, बट स्टिल हमारी एक कोशिश यहाँ पे काफी हद तक कामयाब हो चुकी है। अगर हम देखें इंडिया और Mauritius के रिलेशंस केवल डिफेंस तक ही सीमित नहीं है, भारत Mauritius का काफी पुराना दोस्त रहा है। इनफैक्ट कई सारे ऑब्जर्वर्स Mauritius को लिटिल इंडिया भी कहते हैं of the South West Indian Ocean, क्योंकि भारत ने कई सारे बड़े-बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हैं, कई सारी लाइंस ऑफ क्रेडिट हैं जो कि हमने Mauritius को सप्लाई करी हैं। अगर आप देखें अभी-अभी की बात है, फरवरी 22 2021 की बात है, India extends 100 million dollar line of credit for defence equipment to Mauritius. और इसके पहले भी हमने जुलाई के महीने में पिछले साल हमने इंडिया और Mauritius के पीएम ने मिलकर के नई सुप्रीम कोर्ट को इनॉग्रेट किया था। केवल इतना ही नहीं, कई सारे और प्रोजेक्ट्स हैं जो कि इंडिया Mauritius में फंड कर रहा है सो दैट Mauritius का जो इंफ्रास्ट्रक्चर का ग्रोथ है वो काफी बेहतर हो सके। तो इस पर्टिकुलर military base से आने की वजह से इंडिया और Mauritius के जो आपसी संबंध हैं वो तो बेहतर होंगे ही होंगे, लेकिन साथ ही में दोस्तों बड़ी बात क्या है कि अगर आप ध्यान से देखें, ये पूरे के पूरे इंडियन ओशन में सबसे इंपॉर्टेंट बेस माना जाता है यूएस का, जो कि डिएगो गार्सिया का बेस है। उसके बाद साथ ही में माना जाता है रीयूनियन का, जो कि फ्रांस का बेस है। अब यहां पर आपका बीच में आ जाएगा इंडिया का एक बेस जो कि आगालेगा आइलैंड्स में लोकेटेड होगा। इससे हमारी जो प्रेजेंस है वो in the most strategic Indo Pacific भी काफी ज्यादा बढ़ जाती है, जो कि आगे जाके ऑब्वियसली चाइना की बढ़ती डोमिनेंस को भी काउंटर करने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट मानी जाती है। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, लेकिन जाने से पहले आपको बताना चाहूंगा Unacademy की Subscription यदि आपने अभी तक नहीं परचेज की है तो आप परचेज कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे ऑफर्स चल रहे हैं, इसमें 25% का टोटल डिस्काउंट आपको मिल रहा है, जिसमें कि अगर आप लोग जीएस और ऑप्शनल को कंबाइन करते हैं और उसके ऊपर भी 10% का डिस्काउंट आपको अवेलेबल करवाया जा रहा है। You have to just use my code that is ANIUPSC, जिसके चलते आप 10% और डिस्काउंट ले सकते हैं। इतना ही नहीं, कोई भी और कोर्स की तैयारी कर रहे हैं, फिर भले वो ऑप्शनल हो, फिर भले वो आपका एसएससी, बैंकिंग, रेलवेज या स्टेट पीसीएस का कोर्स हो, वहां पर भी आप मेरे कोर्सेज परचेज कर सकते हैं using my code that is ANIUPSC and straight away get a 10% discount on it, right. इसके अलावा कॉम्बैट में हिस्सा लेना बिल्कुल नहीं भूलना है। इस रविवार को होता है ये। जो लोग यहाँ पे टॉप 500 रैंक्स में आएंगे उनके लिए दोस्तों स्कॉलरशिप भी प्रोवाइड करवाई जाएंगी, यानी कि उनको प्लस की Subscription के ऊपर काफी बड़ा डिस्काउंट मिल सकता है। इसी के साथ आपसे लेता हूं विदा। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.